हेलो दोस्तों, welcome back to the channel Commerce Heroes Classes. और दोस्तों आज हम स्टार्ट करेंगे एक नए टॉपिक के साथ जिसका नाम है Product Mix Decision. ठीक है, ये वाला टॉपिक आज हम स्टार्ट करेंगे जो कि है decision making and variable costing आपका Management Accounting से। दोस्तों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है और बहुत अच्छा टॉपिक है। पहले मैं आपको बताऊंगा कि सर टॉपिक एक्चुअली में बोलना क्या चाहता है, फिर हम मैं इस टॉपिक को पूरा आपको एक्सप्लेन करूंगा, थ्योरी बताऊंगा आपको इसकी, because theory में भी पूछा जा सकता है तो थ्योरी भी थोड़ा बहुत आपको पता होना चाहिए। एंड then फिर हम इसका एक क्या करेंगे, एक बहुत बढ़िया सा प्रैक्टिकल क्वेश्चन करेंगे। तो देखो अगर आप सीरियसली पढ़ोगे ना तो चीज़ें आपको समझ में आएगी, और अगर आपको चीज़ें समझ में आएगी तो आप जब आगे चल के किसी कंपनी में काम करोगे ना तो सामने वाले को पता होगा हाँ भाई बंदा थोड़ा सा जो है ना क्या है, माइंडेड है। हर चीज़ को इतना कैजुअली नहीं लेना चाहिए कि पढ़ाई है ठीक है कर लेंगे, जस्ट पास हो जाएंगे। जस्ट पास नहीं करना आपको, आपको बेसिकली सारी अगर मैं बोलूँ कॉन्सेप्ट्स के बारे में पता होना चाहिए। कॉलेज के स्टूडेंट्स हो, छोटे मोटे बच्चे, छोटे बच्चे नहीं हो कि भाई आपको ये लग रहा है कि ठीक है पढ़ाई कर लेंगे, इसकी कोई इंपॉर्टेंस नहीं है। अब आपको पता चल गया होगा कि पढ़ाई की काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंस होती है। और अगर अभी तक आपने पीछे की वीडियोस को नहीं देखा है तो पहले ऊपर आई बटन पे क्लिक करो, ऊपर यहाँ पर जो ना आई बटन आ रहा होगा उस पर क्लिक करोगे तो Management Accounting का ना पूरा लिंक एक ओपन हो जाएगा। और पीछे के सारे जितने भी लेक्चर्स है, ट्वेंटी जो भी लेक्चर्स मैंने ले चुका हूँ, ट्वेंटी लेक्चर्स अप्रॉक्सीमेटली हो गए हैं हमारे, पहले उसको देखना। सीधा इसके ऊपर आओगे तो क्या हो जाएगा, प्रॉब्लम हो जाएगी, अच्छे से आपको क्या समझ में नहीं आएगा। ठीक है, तो पक्का पक्का अब इसको क्या कर लो आप लोग, ध्यान से कर लो, फिर आपके अच्छे मार्क्स आ जाएंगे। अच्छे मार्क्स आएंगे तो उससे अच्छी जॉब अपॉर्चुनिटीज़ भी आपको मिलेंगी। ठीक है बच्चों, चलो स्टार्ट करते हैं अपना टॉपिक के साथ। देखो Product Mix Decision, अब इसकी थ्योरी पे आने से पहले सबसे पहले मैं आपको एक थोड़ा सा ओवरव्यू दे देता हूँ कि सर एक्चुअली मैं सिखाना क्या चाहता हूँ। देखो एक कंपनी है नेस्ले, आपने इसका सुना होगा नेस्ले। नेस्ले मैगी भी बनाती है, नेस्ले की किटकैट भी आती है बच्चों, बेटा मैगी का पास्ता भी आता है, और नेस्ले की अगर मैं बोलूँ तो कॉफ़ी भी आती है, और भी बहुत सारी चीज़ें जो कि नेस्ले बनाता है, बेबी फूड है सेरेलैक वो भी बनाता है। अभी मान के चलो एक कंपनी है नेस्ले, मान लो आप लोगों की कंपनी है कौन सी, नेस्ले आप लोगों की कंपनी है। आपकी कंपनी में मैगी भी बनती है, किटकैट चॉकलेट भी बनती है, मैगी के पास्ताज भी आते हैं, और बेटा नेस्कैफे कॉफ़ी भी किसकी है, नेस्ले की है। अब इसका ये हर एक प्रोडक्ट जो है ना इसकी सेल्स बहुत अच्छी है, आपने कभी ना कभी इन सारे प्रोडक्ट्स को क्या करा होगा, यूज़ करा होगा हंड्रेड परसेंट। मैगी भी, कॉफ़ी भी, किटकैट भी आपने कभी ना कभी खाई होगी। अब बेटा एक बात बताओ, क्या सारे प्रोडक्ट की सेल्स एक जैसी हो सकती है या सारा प्रोडक्ट एक बराबर कमा के देते हैं? नहीं सर, कोई प्रोडक्ट है जो ज़्यादा कमा के देता है। अभी मैं मान के चल रहा हूँ कि मान लो नेस्ले की जो मैगी है वो सबसे ज़्यादा बिकती है, तो ये इसका स्टार प्रोडक्ट होगा, है ना, ये इसका स्टार प्रोडक्ट होगा, ये इसको ज़्यादा कमा के देता होगा। फिर किटकैट भी अगर हम बोले ये भी इसका स्टार प्रोडक्ट होगा, ज़्यादा कमा के देगा। पास्ता थोड़ा सा कम इसका सेल होता है, दो स्टार दे दिया। और कॉफ़ी की बात करें तो हमने इसको भी फोर स्टार दे दिया कि भाई स्टार प्रोडक्ट है ये हमारे। अब देखो कंपनी के पास जो है ना जो रिसोर्सेज होते हैं, देखो प्रोडक्शन करने के लिए आपको रिसोर्सेज चाहिए। रिसोर्सेज कौन कौन से होते हैं सर? लैंड होती है, लेबर होता है, कैपिटल होती है मतलब कि पैसा होता है, और एक सर एंटरप्रेन्योर होता है मतलब कि बिजनेसमैन हो गया, ठीक है। अब अगर हम बात करें बेटा, रिसोर्सेज वो चीज़ें होती है जो हमारे पास लिमिटेड है। अब देखो मैगी के पास क्या लैंड अनलिमिटेड है क्या? सर लिमिटेड लैंड है सर, ऑब्वियसली लैंड क्या है, लिमिटेड, बहुत महंगी आती है। लेबर भी कैसी है, लिमिटेड है। एम्प्लॉयज़ क्या होते हैं, लिमिटेड। कैपिटल की बात करें सर, अंधा पैसा होता है क्या सर? जितना मर्जी पैसा है हम लगाते जा सकते हैं बिजनेस के अंदर। नहीं सर, पैसे भी क्या है उसके पास, लिमिटेड है, है ना। लिमिटेड पैसों के साथ क्या करना है, उसको ऑपरेट करना है। अब बेटा ध्यान से समझो, जो प्रोडक्ट आपको ज़्यादा कमा के देगा, अभी के लिए मैं मान रहा हूँ कि हमारी जो मैगी है वो सबसे ज़्यादा कमा के देती है नेस्ले को। अब उसके पास जो एम्प्लॉयज़ है, एम्प्लॉयज़ एम्प्लॉयज़ वो ज़्यादा से ज़्यादा किसके अंदर इन्वेस्ट करेगा, मैगी के अंदर। बेटा ये प्रोडक्ट इसको ज़्यादा कमा के देता है पर यूनिट, तो ये ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्ट कौन सा बनाएगा, मैगी ज़्यादा से ज़्यादा बनाएगा, बिकॉज मैगी बनाने में इसको ज़्यादा क्या आता है, प्रॉफिट मिलता है। तो जैसे कि मैंने आपको सिखाया था कंट्रीब्यूशन, कंट्रीब्यूशन कैसे निकलता है, sales minus variable cost is equals to contribution. तो बच्चों मुझे पता है क्या करना पड़ेगा, इन सारे प्रोडक्ट का कंट्रीब्यूशन पर यूनिट निकालना पड़ेगा। जैसे मैंने मैगी का कंट्रीब्यूशन पर यूनिट निकाला, किटकैट का कंट्रीब्यूशन पर यूनिट, पास्ता का निकाला और किसका निकाला बच्चों, कॉफ़ी का निकाला। अब मैगी का जब मैंने कंट्रीब्यूशन पर यूनिट निकाला तो मुझे पता चला हर एक मैगी को बेचने पर पाँच रुपये पर यूनिट कंपनी को बचता है, किटकैट बेचने पर कंपनी को फोर रुपीज़ बचता है, कॉफ़ी बेचने पर थ्री रुपीज़ पर यूनिट बचता है और पास्ता बेचने पर रुपीज़ वन पर यूनिट बचता है। अब बताओ ना, हर एक यूनिट बेचने पर सबसे ज़्यादा प्रॉफिट किस में आता है? ऑब्वियसली सर मैगी में आता है। तो कंपनी सबसे पहले अपने रिसोर्सेज किस में लगाएगी, सारे के सारे। लैंड भी ज़्यादा से ज़्यादा किसको देगी, लेबर किसको ज़्यादा देगी, अपने जो पैसे है वो किसके अंदर ज़्यादा लगाएगी, सर मैगी के अंदर। तो इसको मैंने रैंक वन दे दी, क्या दे दी, रैंक वन दे दी। फिर बेटा किटकैट ज़्यादा कमा के देता है, इसको मैंने रैंक टू दे दिया। फिर कॉफ़ी, इसको मैंने रैंक थ्री दे दिया और इसको मैंने रैंक फोर दे दिया। तो हम बेटा हर एक प्रोडक्ट को क्या देंगे, रैंक देंगे। तो और रैंक के हिसाब से हम क्या करेंगे, इन्वेस्टमेंट देंगे। अब सबसे पहला हमारा ध्यान फोकस किस पे होगा, नेस्ले कंपनी का मैगी बनाने पर, किटकैट का फिर किटकैट बनाने पर फोकस रहेगा, फिर कॉफ़ी बनाने पर फोकस रहेगा और सबसे एंड में कम से कम रिसोर्सेज किस में जाएंगे, पास्ता के अंदर। तो इसको बोलते हैं हम क्या, प्रोडक्ट डिसीजन मिक्स। कि हमको सर डिसीजन लेना है कि कौन सा प्रोडक्ट हम कितना बनाएं ताकि कंपनी को ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट हो। मैगी बनानी है तो कितनी बनानी है, किटकैट बनानी है तो कितनी बनानी है, कॉफ़ी बनानी है तो कितनी, पास्ता बनाना है तो कितना बनाना है, ताकि जिस कंपनी को मैक्सिमम से मैक्सिमम क्या हो, प्रॉफिट हो। अब सर ये डिसीजन क्यों लेना है कि कौन सा, बिकॉज हमारे पास रिसोर्सेज क्या है, लिमिटेड हैं। लिमिटेड रिसोर्सेज के साथ, लिमिटेड पैसे के साथ आप ज़्यादा से ज़्यादा पैसे कमाना चाहते हो ना। कल को आप बोलते हो कि सर हमें बिजनेसमैन बनना है, तो बेटा आपके पास लिमिटेड पैसे है, अब वो पैसा आप उस बिजनेस में इन्वेस्ट करोगे जिसमें कम पैसे लगाकर आपको मैक्सिमम क्या हो जाए, प्रॉफिट हो जाए। ऐसा ही ये कंपनीज भी तो करती है, ठीक है। अब ये थोड़ी सी बात समझ में आई। अब थोड़ा सा मैं आपको थ्योरी पढ़ाऊँ। देखो अब थ्योरी पढ़ते हैं तो आप लोगों को समझ में आएगा कि सर एक्चुअल में बोलना क्या चाहते हैं। देखो Product mix decision involve deciding upon the priority of products. मतलब हम प्रायोरिटी दे रहे हैं कि कौन से प्रोडक्ट को हम सबसे पहले बनाएं, उसको सोल्ड करें ताकि हमारा मैक्सिमाइज हो पाए क्या प्रॉफिट। तो अभी हमने नेस्ले के केस में देखेगा, देखा कि कंपनी सबसे पहले किसको बनाना चाहेगी, मैगी को बनाना चाहेगी, फिर कंपनी बनाना चाहेगी किटकैट, ठीक है, किटकैट। सर आपने मुंह में पानी दिलवा दिया, आपकी वीडियो देखते देखते तो भूख लग गई हमें, ठीक है, ध्यान से पढ़ लो बेटा, पहले पढ़ लो, ठीक है, एग्जाम्स आ जाएंगे उसके ऊपर फोकस करो। मैगी की बात करी, किटकैट की बात करी, फिर कंपनी क्या बना रही है, मान लो कॉफ़ी बना रही है, और फिर एंड में वो किसके ऊपर फोकस कर रही है, पास्ता बनाने के। तो आप प्रायोरिटी डिसाइड कर रहे हो कि सबसे पहले मैं कौन सा प्रोडक्ट बनाऊं जिससे मेरे को मैक्सिमम क्या निकल के आए, profit. The product mix which gives maximum contribution, वो प्रोडक्ट जो कि आपको मैक्सिमम क्या कमा के दे रहा है, कंट्रीब्यूशन कमा के देता है, उसको कंसिडर करा जाता है आइडियल Product Mix। मतलब उसको सबसे ज़्यादा बनाया जाएगा, बाकी सारे प्रोडक्ट्स की प्रोडक्शन तो होगी लेकिन लिमिटेड प्रोडक्शन होगी। Therefore in order to determine the best product mix, तो अगर आपको बेस्ट Product Mix निकालना है आपको कंट्रीब्यूशन निकालना पड़ेगा हर एक प्रोडक्ट का, ठीक है, निकालना पड़ेगा। तो जैसे ही आपके पास क्वेश्चन आएगा, Product Mix Decision का क्वेश्चन आएगा, तो सबसे पहले आपको देखना है कि कंपनी के कितने प्रोडक्ट्स हैं और उस प्रोडक्ट का आपको क्या निकालना पड़ेगा बच्चों, कंट्रीब्यूशन पर यूनिट निकालना पड़ेगा। क्या निकालना पड़ेगा, कंट्रीब्यूशन पर यूनिट। जिसकी कंट्रीब्यूशन ज़्यादा होगी कंपनी अपने रिसोर्सेज ज़्यादा इन्वेस्ट करेगी उसके ऊपर। सर कौन से रिसोर्सेज, जो कि आपके पास लिमिटेड है। हो सकता है आपके पास जो लेबर आवर्स है वो क्या है, लिमिटेड है। आपके पास जो लेबर आवर्स है वो क्या है, लिमिटेड है। सर लिमिटेड वर्कर्स है हमारे पास और लिमिटेड टाइम वो काम कर सकते हैं, चौबीस घंटे तो काम नहीं कर सकते। तो उस प्रोडक्ट को आप सबसे ज़्यादा आवर्स इन्वेस्ट करोगे वर्कर्स जो कंपनी को ज़्यादा से ज़्यादा कमा के दे। The product mix decision should be taken on the basis of contribution per unit of key factor. Key factor का मतलब होता है जो फैक्टर, जो रिसोर्स आपके पास क्या है, लिमिटेड, ठीक है। अभी ये मैं क्वेश्चन के अंदर आपको भी क्या करूंगा, एक्सप्लेन करूंगा। Assign the ranking on the basis of contribution per unit. जैसे अभी मैंने रैंक दिया कि रैंक वन मैंने मैगी को दिया, फिर किटकैट को मैंने रैंक टू दिया, फिर कॉफ़ी को मैंने रैंक थ्री दिया। तो इस हिसाब से बच्चों आप क्या दोगे, कंट्रीब्यूशन के हिसाब से रैंकिंग दोगे। The best product mix would be that which would increase profit volume ratio और which reduces break even point. तो बेस्ट Product Mix कौन सा होता है, जो कि आपकी प्रॉफिट वॉल्यूम को क्या करता है बच्चों, इंक्रीज करता है, ज़्यादा से ज़्यादा आपको प्रॉफिट कमा के देता है और रिड्यूस करता है आपका क्या, ब्रेक इवन पॉइंट। हमेशा कंपनी अच्छा खासा मार्जिन ऑफ सेफ्टी में काम करना चाहती है। मार्जिन ऑफ सेफ्टी मैंने आपको पीछे समझा रखा है। ब्रेक इवन पॉइंट के आगे जाके आपको क्या मिलता है, यहाँ पे आपका मार्जिन ऑफ सेफ्टी, और ये क्या होती है आपकी एक्चुअल सेल्स। कंपनी की एक्चुअल सेल्स हमेशा ब्रेक इवन पॉइंट से ज़्यादा होनी चाहिए। ब्रेक इवन पॉइंट क्या होता था, जब कंपनी को नो प्रॉफिट और नो लॉस होता है तो कंपनी की सेल्स ज़्यादा होनी चाहिए ब्रेक इवन पॉइंट से, और इन दोनों का डिफरेंस जो होता था वो होता था मार्जिन ऑफ सेफ्टी। ये मैंने आपको पीछे की वीडियोस में समझा रखा है, इसलिए मैं बार बार बोलता रहता हूँ ऐसे बीच में टॉपिक में मत कूदा करो, पीछे के सारे लेक्चर्स को देख लो फिर आपको समझ में आएगा, because मैं सारा टॉपिक तो हर वीडियो में नहीं समझा सकता ना, है ना। चलो तो बेटा ये तो क्या था हमारा टॉपिक Product Mix Decision, ये आपके कॉन्सेप्ट्स थे। तो ये सारे पॉइंट्स को अगर आपने एक बार देखो ना, बहुत ईजी है, देखो प्रैक्टिकल है चीज़ों को समझना, मुश्किल नहीं है। रट्टा मारोगे तो दिक्कत हो जाएगी। इतने सारे पॉइंट्स आप क्या कर सकते हो, अपने एग्जाम में लिख सकते हो अगर इसके ऊपर क्वेश्चन आ जाता है थ्योरी का, लेकिन थ्योरी का क्वेश्चन ना आके उसके ऊपर ज़्यादातर चांसेस होते हैं प्रैक्टिकल क्वेश्चन आने का। अब नेक्स्ट वीडियो के अंदर मैं आपको क्या सिखा दूंगा, Product Mix Decision का हम एक बहुत अच्छा सा प्रैक्टिकल क्वेश्चन करेंगे। और ध्यान रखा करो प्रैक्टिकल क्वेश्चंस को जब आप करो तो कैलकुलेटर के साथ अपना रजिस्टर निकाल के पेन के साथ मेरे साथ क्या करा करो, उसको सॉल्व करा करो। और अगर वीडियो अच्छी लगती है तो आपको क्या करना है, वीडियो को लाइक करना है, कमेंट बॉक्स में बताना है कि कौन सा टॉपिक आपको समझ में नहीं आया तो उसके लिए एक और वीडियो बना के आपको उसको और अच्छे से समझा देंगे, ठीक है। और दोस्तों के साथ क्या करना है, शेयर करना है, ठीक है। चलो बाय बाय दोस्तों।